नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का वहीं चीर परीचित दोस्त पुनहुपस्तित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में एक नई और शदी लेकर एक नया नुश्खा लेकर करके जिहां दोस्तों आज की हमारी और शदी है दोस्तों जामून आए आज कुछ जामून के से बचाने में मदद करता है दोस्तों आयुर्वेद में जामुन को खाने के बाद खाने की सलाह दी जाती है हम बता रहे हैं रोज जामुन खाने के बारह फायदे आपको दोस्तों जामुन में फाइवर की मात्रा बहुत ज्यादा होती है जिससे की कब्ज दूर होता है और डा में मददगार साबित होता है लेकिन कैसे इसके लिए हम विधी बताते हैं सबसे पहले जामुन की गुठलियों को एकत्रित कर लीजिए इनको छाया में सुखा लीजिए सूखने पर इसको कूट कर चोन बना लीजिए यह चोन आप संभाल कर कांच की शिशी में भर कर रख ली कीजिए इतना ही बनाएं जितना की 15 दिनों तक चल जाए आप बना सकें तो ठीक है वरना आप बाजार से भी ला सकते हैं यह बाजार में भी आसानी से मिलता है दोस्तों अब इसे खाने की विधी सेवन की विधी एक चमच जामुन की गुठली का चून एक चमच शहद के सा रात्री में सोने से एक घंटा पहले सेवन करें सावधानिया भी कुछ बरतनी होती है आपको दोस्तों जिन लोगों को मधु में है वे बीना शहद के इसका सेवन करें और जिनको जामुन से इलर्जी है वो इसका सेवन ना करें दोस्तों और कितने दिनों तक इसका सेवन कर छाहिए जिनका फटला है और तुरंट निकल जाता है उनको सचुन का सेवन सेत करना चाहिए अगर पतला हो गया है आपका विरे तो यह रामबान उपाय है के लिए दोस्तों शिगरपतन नपुन सकता विरे की कमी को दूर करने का विशेष नुस्खा है यह जामुन में ग्लुकोज फ्रक्टोज होता है जिससे बॉडी हाइड्रेट उपसूर्ती में निखार आती है दोस्तों इसके साथ साथ जामुन ब्लड सुगर लेवल को कंट्रोल करता है इसलिए डाइबिटीज कम करने में इफेक्टिव है जामुन में कॉलेस्ट्रोल बिल्कुल नहीं होता इसलिए यह हार्ट अटेक की प्रोब्लेम से बचाने में मदद करता है दोस्तों इसमें पोटेशियम और मैगनेशियम होता है जो बीपी कंट्रोल करने में मददगार सावित होता है दोस्तों जामुन में फाइटो केमिकल्स होते हैं जो बॉड़ी की इम्म्यूनिटी बढ़ाते हैं दोस्तों इसमें आईरन की मात्रा अधिक होती है इसे खाने से खोन की क यहां दोस्तों फासफोरस होता है इसमें जो दात मजबूत बनाता है और गम प्रॉब्लेम से बचाता है जहां दोस्तों अगर आपके दातों से गम आता हो तो वो दूर हो जाएगा मैं जा मुझूद एंटि-ोक्सिडेंट पिंपल्स दूर करने में मदद करते हैं जिहां दो होता है जिससे गहरी चूट भी जल्दी ठूइक हो जाती है जिहां दोस्तों अगर आप जामुन का सेवन करते हैं तो आपके घाव या चूट जल्दी भर जाएंगे जामुन में इलैजिक एसीड होता है जो कैंसर सेल को बनने से रोकता है यह कैंसर से बचाने में एफेक्टि आपके लाएंगे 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 लाएंगे